आज हम इस वीडियो में पढ़ेंगे एक बहुत ही इंटरेस्टिंग लेसन और ये लेसन है an Indian American woman in space. कौन? Kalpana Chawla. तो Kalpana Chawla के बारे में आज हम इस वीडियो में पढ़ेंगे। तो कंप्लीट लेसन है ये हमारा, जो सीबीएसई का सिलेबस है class 6th English का। तो इंग्लिश की बुक का लेसन नंबर 4 है ये। तो कंप्लीट हम इस लेसन को पढ़ेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो लेसन का नाम भी आपको मैं दिखा देता हूँ सबसे पहले यहाँ पे। तो लेसन का नाम है An Indian American Woman, एक वुमेन जो इंडियन भी है अमेरिकन भी है, इन स्पेस यानी कि अंतरिक्ष में कौन है? Kalpana Chawla. तो ये है हमारे लेसन का नाम। तो चलिए इसको रीड करना शुरू करते हैं। तो यहाँ पे कुछ लिखा हुआ है 1 2 और ये 2 पॉइंट लिखे हुए हैं। तो इसको मैं, आ, जल्दी से एक बार पढ़ देता हूँ आपके लिए, क्योंकि ये जो वर्ड यहाँ पे यूज़ होंगे तो ये आगे यूज़ होंगे। तो देख लीजिए क्या है यहाँ पे। A space shuttle is a spacecraft. Space shuttle एक तरह का स्पेस क्राफ्ट होता है, अंतरिक्ष यान होता है। That is made, जिसको बनाया जाता है, दैट यहाँ पे रिलेटिव प्रोनाउन है, that is made जिसको बनाया जाता है, for repeated space travel between earth and a space station. कह रहे हैं स्पेस शटल एक स्पेस क्राफ्ट होता है, अंतरिक्ष यान होता है, जिसको बनाया जाता है रिपीटेड स्पेस ट्रैवल के लिए, कि ट्रैवल किया जा सके स्पेस में बार बार। अनलाइक अ रॉकेट, एक रॉकेट की तरह नहीं, जैसे रॉकेट है उसको हम एक बार यूज़ करते हैं, तो इसीलिए लिखा है अनलाइक अ रॉकेट, यानी कि रॉकेट की तरह नहीं। तो स्पेस शटल को बार बार यूज़ करने के लिए उसको बनाया जाता है। फॉर एग्जाम्पल दे रखा है, इसको कहाँ यूज़ करते हैं? Between earth and a space station. जो अंतरिक्ष में स्पेस स्टेशन होता है तो वहाँ पे ट्रैवल के लिए इनको यूज़ करते हैं। और एक चीज़ और कि Kalpana Chawla एरोनॉटिकल इंजीनियर थी, और बहुत सारे लोग मुझसे भी पूछ रहे थे कि मेरी क्वालिफिकेशन क्या है, तो I am also an aeronautical engineer, right. तो आगे पढ़ते हैं। Use a dictionary to do the task below. कह रहे हैं नीचे जो टास्क दे रखे हैं इसके लिए डिक्शनरी का यूज़ करें, क्योंकि ये सारे वर्ड अभी यूज़ होंगे। तो मैं आपको फिर भी बता देता हूँ। पहला टास्क ये है, find out the meanings, meanings को फाइंड करो ऑफ द फॉलोइंग वर्ड्स, जो नीचे दिए गए, अ, वर्ड्स हैं उनको, एंड फ्रेजेस और फ्रेजेस को। वर्ड, वर्ड मतलब होते हैं शब्द, यानी कि एक सिंगल वर्ड। फ्रेज होते हैं जो दो या तीन शब्दों से जुड़ के बने, जैसे नेचुरलाइज्ड यूएस सिटीज़न है तो ये तीन वर्ड से बना हुआ है, लेकिन ये कंप्लीट सेंस नहीं दे रहा है, इसलिए इसको बोलेंगे एक फ्रेज। और यहाँ स्पेस लिखा है तो ये सिंगल वर्ड है, इसको शब्द बोलेंगे। तो कह रहे हैं इनके मीनिंग फाइंड करो, ये जो नीचे शब्द दे रखे हैं और फ्रेज दे रखे हैं। लुक अप द वर्ड्स, शब्दों को ढूंढो। कौन से शब्द? अंडरलाइंड, जो अंडरलाइंड है, जिनको ये अंडरलाइन किया हुआ है, इन द फ्रेजेस, फ्रेजेस में। तो आपको यहाँ पे एक वर्ड याद करना है, लुकअप। जब भी आप किसी को कहेंगे कि ये वाला जो वर्ड है इसका मीनिंग डिक्शनरी में देखो, तो आप हमेशा यूज़ करेंगे lookup, look up the word in the dictionary. तो इसका मतलब होता है ढूंढना, सर्च की जगह लुकअप।
तो ये वर्ड यहाँ पे यूज़ होंगे अभी जो पढ़ने वाले लेसन। पहला है naturalised US citizen. US citizen मतलब आप जानते हैं यूएस के नागरिक, और नेचुरलाइज्ड मतलब जो एक कंट्री से दूसरी कंट्री में आके जब उनको वहाँ की सिटीज़नशिप मिल जाती है तो वो नेचुरलाइज्ड सिटीज़न कहलाते हैं। तो जैसे Kalpana Chawla इंडिया की थी लेकिन वो यूएसए में जाकर सेटल हो गई थी, तो Kalpana Chawla को कहेंगे कि वो नेचुरलाइज्ड यूएस सिटीज़न थी। स्पेस का मतलब होता है अंतरिक्ष। फ्रंटियर्स ऑफ स्पेस, स्पेस मतलब अंतरिक्ष और फ्रंटियर्स मतलब क्या होगी, सीमाएं। जो पिछली वीडियो मैंने आपको दी थी जिसमें मैंने सिक्स क्लास का लेसन वन कराया था, हिस्ट्री का पूरा लेसन कराया था, एक घंटे की वीडियो थी, उसको जरूर देख लीजिएगा, बहुत नॉलेज मिलेगी। तो उसमें एक वर्ड आया था फ्रंटियर, तो यहाँ भी फ्रंटियर रिपीट हो रहा है। तो फ्रंटियर का मतलब होता है जो बॉर्डर होता है, सीमा होती है। तो फ्रंटियर्स ऑफ स्पेस जो अंतरिक्ष की सीमाएं हैं। अबोर्ड मतलब जो क्रू मेंबर्स होते हैं, जो उस स्पेस शटल से ट्रैवल करने वाले होते हैं, जो उस पर चढ़ जाते हैं उनको अबोर्ड बोलते हैं। लिफ्ट ऑफ, लिफ्ट ऑफ मतलब क्या होता है, ऊपर की तरफ उड़ान भरना। जैसे टेक ऑफ है, टेक ऑफ क्या होता है, एरोप्लेन रनवे पे दौड़ रहा है, दौड़ते दौड़ते ऐसे उड़ता है, थोड़ा सा हल्का सा हॉरिजॉन्टल होता है। जबकि जो लिफ्ट ऑफ होता है वो वर्टिकल होता है। आपने देखा है अंतरिक्ष यान किस तरह से सीधा 90 डिग्री की तरफ उड़ान भरते हैं, इसको बोलते हैं लिफ्ट ऑफ। और टेक ऑफ जो जहाज थोड़ा सा हॉरिजॉन्टल में उड़ान भरता है उसको टेक ऑफ बोलते हैं। अगला है क्रू। क्रू का मतलब होता है जो वो मेंबर्स होते हैं जो संभालते हैं, जो भी पायलट होता है या फिर कैलकुलेशंस करने वाले, वो सब क्रू मेंबर्स कहलाते हैं, क्रू। तो इसको group of, group of people बोलते हैं। और आगे लिखा है, ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो नीचे लिखा है, नोटिस द स्पेलिंग्स, स्पेलिंग्स को नोट करो ऑफ दीज वर्ड्स, इन शब्दों की, इन दिस लेसन, इस लेसन में। पहला वर्ड दे रखा है एयरप्लेन, दूसरा दे रखा है प्रोग्राम। कह रहे हैं this is how these words are spelled, कह रहे हैं दिस इज हाउ, इस तरह से इन शब्दों को स्पेल किया जाता है in American English, American English में। यानी कि एयरप्लेन अमेरिकन इंग्लिश में लिखा जाता है, प्रोग्राम भी अमेरिकन इंग्लिश में इस तरह से लिखा जाता है। हाउ आर दे स्पेल्ड, इनको कैसे लिखा जाता है in British English, British English में। तो हम ब्रिटिश इंग्लिश यूज़ करते हैं, तो ब्रिटिश इंग्लिश में एयरप्लेन को हम लिखते हैं aeroplane, A E R O P L A N E, तो दोनों स्पेलिंग सही हैं। प्रोग्राम ब्रिटिश में लिखते हैं P R O G R A double M E. तो आपने कई जगह मेरी वीडियोस में भी देखा होगा प्रोग्राम इस तरह से लिखा हुआ या फिर इस तरह से, तो ये ब्रिटिश है और ये अमेरिकन। और यहाँ पे जो स्ट्रक्चर्स यूज़ हुए हैं, ये वाला how are they spelled, this is passive voice indefinite.
और दिस इज़ हाउ, मैंने आपको एक चैप्टर कराया था that's how, that's what, that's when, that's which, तो ये वही है, this is how and these words are spelled again, ये भी पैसिव वॉइस। तो आई होप कि आपको ये समझ में आ गए होंगे सारे। तो अब आप पढ़िए लेसन मेरे साथ, तो आपको अब समझ में आएगा। तो अ न्यूज़ रिपोर्ट, तो जब एक न्यूज़ रिपोर्ट आई थी तो ये इस तरह से लिख के आई थी कि ट्रेजिडी इन स्पेस, ट्रेजिडी मतलब होती है दुखद घटना, इंसिडेंट होता है घटना, इंसिडेंट इज़ घटना, ये भी मैं लिख देता हूँ इंसिडेंट, कोई भी घटना हो सकती है। एक्सीडेंट होती है दुर्घटना और ट्रेजिडी होती है दुखद घटना, ठीक है, एक्सीडेंट। तो इंसिडेंट इज़ कोई भी घटना, एक्सीडेंट इज़ दुर्घटना, ट्रेजिडी इज़ दुखद घटना। तो कह रहे हैं ट्रेजिडी इन स्पेस, अंतरिक्ष में एक दुखद घटना। यूएस स्पेस शटल, जो यूएस स्पेस शटल कोलंबिया है, तो ये नाम है क्योंकि वो कोलंबिया से लिफ्ट ऑफ हुई थी, तो यूएस की स्पेस शटल जो कोलंबिया है इसका नाम था पूरा। ब्रेक्स इनटू फ्लेम्स, तो वो टूट के जल गई, राख हो गई। फ्लेम मतलब लपटें और ब्रेक इनटू मतलब टूट के वो लपटों में, मतलब जब वो एंटर कर रहा था स्पेसक्राफ्ट जिसमें Kalpana Chawla थी, वो टूट के आग में जल गया। तो ये पूरी न्यूज़ थी, तो आप इसको पढ़ सकते हो, बट मैं ये नहीं पढ़ रहा हूँ, मैं पढ़ रहा हूँ लेसन को। और एक वर्ड आया था यहाँ पे, मेरे को दिख गया तो मैं आपको बता देता हूँ, अनप्रेसिडेंटेड, बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड है अनप्रेसिडेंटेड। इसका मतलब होता है अभूतपूर्व, यानी कि एक ऐसी घटना जो कभी भी ना घटी हो उसको बोलते हैं अनप्रेसिडेंटेड। जैसे कोविड पहले कभी नहीं आया था, अभी आया, तो ये क्या हुआ, कोविड एक अनप्रेसिडेंटेड सिचुएशन है। तो अब मैं लेसन पढ़ता हूँ, अब आप ध्यान से देखते जाइएगा। Kalpana Chawla सेड, Kalpana Chawla ने कहा, दैट की शी नेवर ड्रीम्ड, उसने कभी भी ऐसा सपना नहीं देखा था, as a child in Karnal, जब वो करनाल में एक बच्ची थी, दैट की she would cross, वो क्रॉस करेगी, पार करेगी, द फ्रंटियर्स ऑफ स्पेस, जो अंतरिक्ष की सीमाएं हैं उनको वो पार करेगी। अभी मैंने वर्ड बताया फ्रंटियर्स मतलब सीमाएं, ऑफ स्पेस अंतरिक्ष की, और ड्रीम की सेकंड और थर्ड फॉर्म ड्रीम्ड या ड्रेम्ट। और ये जो स्ट्रक्चर है दिस इज पास्ट, दैट के साथ जुड़ा, पास्ट प्लस पास्ट। पास्ट अगर के साथ कोई अगर फ्यूचर का सेंटेंस आ जाए, जैसे यहाँ पे विल का है, तो विल वो हमारा वुड में बदलता है, बहुत बार बता चुका हूँ। तो आपको ये भी बता दूं कि आप में से कोई भी अगर स्टेप बाय स्टेप इंग्लिश सीखना चाहता है तो मेरे ऐप को डाउनलोड कर लो। ऐप का नाम है बिकम English Champion, जिसमें मेरा वन ईयर का कोर्स है। आप उसको डेफिनेटली ज्वाइन करें। उसमें जो कुछ भी सिखाया है उसको सीखने के बाद जब आप ये सब पढ़ेंगे तो आपको बहुत मज़ा आएगा और समझ भी आएगा। और इंग्लिश को सीखे बिना पढ़ोगे तो टेंशन होगा, स्ट्रेस होगा, कुछ भी समझ नहीं आएगा। That is why you should definitely enrol in this one year course.
तो Kalpana Chawla कहा करती थी या उसने कहा कि उसने कभी भी ऐसा सपना नहीं देखा था कि जब वो बच्ची थी करनाल में कि वो क्रॉस करेगी सीमाओं को अंतरिक्ष की। इट वॉज इनफ, ये काफ़ी था दैट की हर पेरेंट्स अलाउड हर, कि उसके पेरेंट्स ने उसको अलाउ कर दिया टू अटेंड इंजीनियरिंग कॉलेज। तो मतलब काफ़ी था कि उनके पेरेंट्स ने उनको इंजीनियरिंग कॉलेज में ज्वाइन करने के लिए, अटेंड करने के लिए हाँ कर दी, अलाउ कर दिया, वही उनके लिए काफ़ी था। After she graduated from Tagore school, Tagore school से ग्रेजुएटेड होने के बाद, तो सिंपल सा मतलब है कि टैगोर स्कूल से ग्रेजुएट होने, ग्रेजुएटेड होने के बाद, मतलब वो स्कूलिंग पूरी करने के बाद, तो उसके लिए काफ़ी था कि उसके पेरेंट्स ने अलाउ कर दिया कि भाई चलो जाके इंजीनियरिंग कॉलेज में अटेंड कर लो। After a bachelor of science degree in aeronautical engineering, engineering, तो कह रहे हैं जो एरोनॉटिकल इंजीनियरिंग है उसमें बैचलर ऑफ साइंस की डिग्री पूरी करने के बाद, तो यहाँ एरोनॉटिकल इंजीनियर आ रहा है, तो मैंने आपको बता ही दिया है कि मैंने भी एरोनॉटिकल इंजीनियरिंग की है विद 84% एग्रीगेट, राइट। तो कह रहे हैं बैचलर ऑफ साइंस की डिग्री के बाद किस किस में की थी, एरोनॉटिकल इंजीनियरिंग में, और मतलब एक तो ये और दूसरा against great opposition from her father, और उसके जो फादर थे उसका भी बहुत ज़्यादा ओपोजिशन था। ओपोजिशन मतलब होता है जो रोकने की कोशिश करे, वो विरोध में, तो अपने पिता के बहुत विरोध के बाद भी she went, वो गई for a masters degree, masters degree के बाद to the United States of America, America में। तो बहुत सारे ऐसे बच्चे हो सकते हैं, अगर सिक्स क्लास का कोई देख रहा है, सेवन्थ का, एट्थ का, नाइन्थ का, टेंथ का, उनको नहीं पता होता तो मैं बता देता हूँ। बी ए की डिग्री होती है, बी एस सी होती है, बी टेक होती है। ये जो B A, B S C, B tech है, ये स्कूल के बाद की पहली डिग्री होती है, bachelor of arts, bachelor of science, bachelor of technology. तो जो पहली डिग्री करने के बाद जो दूसरी डिग्री आती है, बीए के बाद हम करते हैं एमए, बीएससी वाले करते हैं एमएससी, बीटेक वाले करते हैं एमटेक, राइट, और बीकॉम वाले जो होंगे वो करेंगे एमकॉम। तो ये डिग्रीज होती हैं। तो ये यहाँ पे अब आपको समझ में आया होगा बैचलर ऑफ साइंस का मतलब क्या है, बीएससी की डिग्री एरोनॉटिकल इंजीनियरिंग में, और उसके बाद कौन सी करी, मास्टर्स डिग्री, यानी कि एम वाली डिग्री, मास्टर्स डिग्री। तो कह रहे हैं कि बैचलर ऑफ साइंस की डिग्री एरोनॉटिकल इंजीनियरिंग में कर के बाद और अपने फादर के बहुत ज़्यादा विरोध के बाद वो गई मास्टर डिग्री करने यूएसए में। शी, उसने लेटर बाद में अर्नड हासिल करी हर पीएचडी, अपनी पीएचडी की degree in aerospace engineering, engineering aerospace engineering में। तो पीएचडी क्या होता है, एमएससी के बाद की डिग्री, बीटेक एमटेक, उसके बाद पीएचडी। इसी तरह से M B S C, M S C, B tech, M tech, फिर पीएचडी। तो उन्होंने बाद में ये डिग्री अर्न करी। अब आप यहाँ से एक वर्ड उठाएं, अर्न करना। अर्न करने का मतलब है कि आपने वो अचीव करी। आप बोलते हैं I complete, I have B tech degree, I have a degree of this and that, तो आप यूज़ करें I earned my degree from that university. तो ये अच्छा वर्ड है जो आप अपनी इंट्रोडक्शन में यूज़ कर सकते हैं। तो अब क्या हुआ, Kalpana Chawla, Kalpana Chawla was the first Indian American women astronaut. तो जो Kalpana Chawla थी वो पहली इंडियन अमेरिकन वुमेन एस्ट्रोनॉट थी। एस्ट्रोनॉट जो अंतरिक्ष में जाने वाले होते हैं उनको बोलते हैं एस्ट्रोनॉट। तो वो पहली अंतरिक्ष यात्री थी जो इंडियन अमेरिकन थी। और, और कौन सी women astronaut? To blast off. Blast off का मतलब होता है यहाँ पे आ, उस जहाज में बैठ के टेक ऑफ करना। तो वर्टिकल मैंने अभी ऊपर बताया था आपको, इस तरह से उड़ान भरते हैं, उड़ान भरना इसका मतलब है इन, इन शॉर्ट। तो Kalpana Chawla पहली इंडियन अमेरिकन वुमेन एस्ट्रोनॉट थी टू ब्लास्ट ऑफ, जिसने ट्रैवल किया, जिसने उड़ान भरी फ्रॉम द, कहाँ से? From the launch pad. Launch pad होता है जहाँ पे वो स्पेस शटल होती है, जहाँ से वो लॉन्च होता है, उसको लॉन्च पैड बोलते हैं। तो वहाँ से उसने उड़ान भरी उस लॉन्च पैड से, और कहाँ पे था वो? एट कैप कैना कैनावेराल फ्लोरिडा। तो इस जगह पे वो था। एंड और participate in a successful mission in space, और पार्टिसिपेट किया एक सक्सेसफुल मतलब सफल मिशन में स्पेस में जो हुआ उनका। हर फैमिली, उसका जो परिवार था, फ्रॉम इंडिया, इंडिया से, चीयर्ड, उन्होंने खुशी मनाई, चीयर मतलब खुशी मनाना, अलोंग विद स्टाफ, और स्टाफ के साथ, स्टाफ मेंबर आप जानते हैं, तो उसके परिवार ने जो इंडिया से था खुशी मनाई स्टाफ के साथ, कहाँ पर? At the Kennedy Space Center, Kennedy Space Center में। एज जैसे ही दे वॉच्ड, उन्होंने देखा the Columbia lift off, Columbia को लिफ्ट ऑफ करते हुए, लिफ्ट ऑफ मतलब ऊपर जाना, मतलब उड़ान भरते हुए जो उन्होंने देखा तो उन्होंने खुशी मनाई स्टाफ के साथ। तो यहाँ पे जो कोलंबिया है ये उस स्पेस शटल का नाम था। तो उसके परिवार ने जो इंडिया से था उसने खुशी मनाई स्टाफ के साथ, कहाँ पर? कैनेडी स्पेस स्टेशन पे, जैसे ही उस कोलंबिया ने लिफ्ट ऑफ किया, उड़ान भरी। यहाँ पे आप वर्ड याद कर लें, लिफ्ट ऑफ अभी बताया था, वर्टिकल उड़ान भरना, और यहाँ पे अलोंग विद मतलब उनके साथ, लॉन्च पैड आप जानते हैं अब, जहाँ पे लॉन्च होता है कोई भी मिसाइल या स्पेस शटल कोई भी चीज़। और ब्लास्ट ऑफ अगेन उड़ान भरना, जो स्पेस शटल उड़ान भरता है तो ब्लास्ट ऑफ यूज़ करते हैं। और ये सारा जो वर्ड है फर्स्ट Indian American women, ये सारा का सारा यूज़ हो रहा है एज एन एडजेक्टिव, और एस्ट्रोनॉट यहाँ पे यूज़ हो रहा है नाउन, तो ये सारा एडजेक्टिव। तो अभी आगे पढ़ते हैं। Kalpana was born in Karnal. Kalpana Karnal में पैदा हुई। ये हमारा बॉर्न वर्ब की third form, this is passive voice, past indefinite passive voice. Kalpana Chawla Karnal में पैदा हुई। करनाल कहाँ पे? हरियाणा में। बट लेकिन was a naturalised US citizen. अब देख लीजिए ऊपर वर्ड आया था नेचुरलाइज्ड यूएस सिटीज़न। मैंने कहा था कि जो एक कंट्री से दूसरी कंट्री में जाकर जाकर अगर सेटल हो जाए, वहाँ की सिटीजनशिप उनको मिल जाए, तो वो कहलाते हैं नेचुरलाइज्ड कंट्री का नेम और सिटीज़न। तो Kalpana Chawla करनाल हरियाणा में पैदा हुई, लेकिन वो नेचुरलाइज्ड यूएस सिटीज़न थी। मैरिड, जिसने जिसने शादी करी किससे? टू फ्लाइट इंस्ट्रक्टर, जो फ्लाइट इंस्ट्रक्टर था कौन? जीन पीरी हैरिसन। तो ये जो भी हैं इनसे इन्होंने, ये फ्लाइट इंस्ट्रक्टर थे, इनसे शादी करी। बिसाइड्स, इसके अलावा, बिसाइड्स मतलब इसके अलावा, किसके अलावा? बिसाइड्स बीइंग एन एस्ट्रोनॉट, कह रहे हैं एस्ट्रोनॉट होने के अलावा। यहाँ पे बीइंग जो है ये आ, होना इसका मतलब होता है, और एन एस्ट्रोनॉट अंतरिक्ष यात्री, कह रहे हैं अंतरिक्ष यात्री होने के अलावा she was licensed, उसके उसको लाइसेंस्ड लाइसेंस दिया गया टू फ्लाई, उड़ाने का। क्या उड़ाने का? Single and multi engine land airplanes. तो सिंगल इंजन वाला और मल्टी इंजन वाला लैंड एयरप्लेन्स उसको उड़ाने का लाइसेंस मिला। तो यहाँ पे she was licensed, ये हमारा अगेन पैसिव वॉइस है, उसको लाइसेंस दिया गया उड़ाने का सिंगल और मल्टी इंजन लैंड एयरप्लेन्स और single engine sea planes. Single मतलब एक इंजन वाला जो सी प्लेन होता है जो आ, समुद्र में चलता है, तो वो उसका लाइसेंस मिला। एंड ग्लाइडर्स, और ग्लाइडर्स का, ग्लाइडर मतलब जिसमें इंजन नहीं होता है, तो उसका लाइसेंस उसको दिया गया। She was also a certified flight instructor, और वो सर्टिफाइड फ्लाइट इंस्ट्रक्टर भी थी। After qualifying as a pilot, pilot को क्वालिफाई करने के बाद, मतलब वो जो पायलट की क्वालिफिकेशन होती है तो वो क्वालिफाई करने के बाद Kalpana began to consider another challenge. तो कल्पना ने शुरू कर दिया आ, दूसरे चैलेंजेस के बारे में सोचना। तो कंसीडर मतलब होता है विचार करना, तो कल्पना ने शुरू किया कंसीडर करना यानी कि विचार करना अनदर चैलेंजेस पे। तो क्या चैलेंज था? Applying to NASA's space shuttle program. जो नासा का स्पेस शटल प्रोग्राम है उसके लिए अप्लाई करने का उसने कंसीडर किया।
She was first hired, उसको हायर किया गया। अब यहाँ पे she was hired, again passive voice, past indefinite, और फर्स्ट मतलब पहले। She was first hired, उसको सबसे पहले हायर किया गया किस तरह से, एज अ रिसर्च साइंटिस्ट, एक रिसर्च साइंटिस्ट के रूप में। कहाँ पर, एट नासा, नासा में। तो नासा की फुल फॉर्म क्या होती है, National Aerospace Space Agency. In 1994 इसमें she was selected by NASA, तो उसको नासा के द्वारा सिलेक्ट कर लिया गया। Again passive voice, she was selected, उसको सिलेक्ट कर लिया गया और नासा के द्वारा for training as an astronaut, एक एस्ट्रोनॉट के ट्रेनिंग के रूप में। व्हेन आस्क्ड, जब पूछा गया, व्हाट इट वाज लाइक, मतलब किस तरह, कैसा होता है बीइंग अ वुमेन, एक वुमेन होते हुए इन हर फील्ड, उसकी अपनी फील्ड में। तो ये जो है ये इनडायरेक्ट नरेशन है, जिसको नरेशन नहीं आती उसको समझना मुश्किल होगा। मैं आपको लिए थोड़ा सा इसको सिंप्लीफाई करता हूँ। व्हेन शी वॉज आस्क्ड, तो ये हो गया। फिर हम डबल इन्वर्टेड कॉमा में उसके एग्जैक्ट वर्ड लेते हैं जो उससे पूछे गए। What it is like being a women in your field, उससे ये कहा गया होगा व्हाट इज़ इट लाइक, मतलब ये आपको कैसा लगता है कि एक औरत होना इस फील्ड के अंदर, मतलब औरत होते हुए इस फील्ड के अंदर आपको कैसा लगता है। जब इसको हम पैसिव वॉइस में ट्रांसलेट करते हैं तो ये ट्रांसलेशन निकल के आती है व्हेन शी वॉज आस्क्ड, तो शी वॉज को रिमूव कर दो, कोई फ़र्क नहीं पड़ता। व्हेन आस्क्ड, जब पूछा गया व्हाट इट वाज लाइक, कि कैसा है एक औरत होते हुए इस फील्ड में, तो उसने शी रिप्लाइड, उसने रिप्लाई किया, I I really never ever thought, मतलब मैंने सच में कभी भी नहीं सोचा था, वाइल परस्यूइंग माई स्टडीज़, अपनी स्टडी करते हुए, और डूइंग एनीथिंग एल्स, या कुछ भी करते हुए, दैट की आई वॉज अ वुमेन, कि मैं औरत हूँ। कह रही कि मैंने आ, सच में कभी भी नहीं सोचा था अपनी स्टडी करते हुए या जो भी कुछ कर रही थी ये करते हुए कि मैं एक औरत हूँ, ऐसा कभी नहीं सोचा था। और या a person from a small city, या मैं एक व्यक्ति हूँ किसी छोटे से शहर से, और अ डिफरेंट कंट्री, या फिर मैं दूसरे देश से हूँ। तो कह रही है कि मैंने कभी नहीं सोचा था कि मैं एक औरत हूँ या मैं एक पर्सन हूँ किसी स्मॉल सिटी से, या फिर मैं किसी डिफरेंट कंट्री से हूँ। I pretty much had my dreams like anyone else, कह रहे हैं कि आई प्रीटी मतलब काफ़ी, आई प्रीटी मच मतलब काफ़ी, हैड माई ड्रीम्स मतलब मेरे बहुत सारे सपने हैं उसी तरह से, लाइक एनीवन जैसे हर किसी के होते हैं, एंड और आई फॉलोड देम, और मैंने उनको फॉलो किया।
तो ये चीज़ है। और एक चीज़ और बताऊंगा, मेरे पास बहुत सारे कमेंट्स आते हैं ऐप के अंदर, जब बच्चे ऐप को डाउनलोड कर लेते हैं उसमें बहुत सारे लड़के लड़कियां होती हैं, वो ये कमेंट करती हैं सर मैं तो छोटे से गांव से हूँ, सर मेरे पास ये नहीं है, सर मेरे पास वो नहीं है, और सर आ, आ, मैं स्टडी में मेरा ये रुकावट आ रहा है, वो रुकावट आ रहा है। तो देखिए जिसके लक्ष्य बड़े होते हैं ना उनके सामने रुकावटें कुछ नहीं होती हैं। अब ये Kalpana Chawla थी, ये भी तो छोटे से सिटी से थी, ये भी तो एक अलग कंट्री से थी, क्या इनके लिए चैलेंज नहीं था? और इनका चैलेंज तो इतना बड़ा था, आपका चैलेंज तो उसके सामने बिल्कुल टाइनी सा है। आपका मेन इशू क्या होता है, फाइव नाइन्टी नाइन रुपीज़ है ना। आप कहते हो कि मेरे पास फाइव नाइन्टी नाइन रुपीज़ भी नहीं है कोर्स के लिए। ये सब बहाने होते हैं। ऑनेस्टली बता रहा हूँ कि जब किसी के अंदर लगन होती है कुछ करने की, वो कहीं से भी अरेंज करता है। क्या आपका कोई ऐसा दोस्त नहीं है जो आपको इतना अमाउंट दे सके? क्या आपके पेरेंट्स आपको मना करेंगे फाइव नाइन्टी नाइन के लिए? कोई पेरेंट्स एजुकेशन के लिए मना नहीं करता है। मेन थिंग है कि आप सच में खुद ही नहीं सीखना चाहते, आप चाहते हैं कि कोई आपको फ्री ऑफ कॉस्ट दे दे, लेकिन जब आपको कोई चीज़ फ्री मिलती है तो आप उसका वैल्यू नहीं करते हैं। लेकिन जब आपका मेहनत का पैसा वहाँ पे लगता है तब आपको उसका कदर होता है और आप मेहनत करते हैं। तो ये अमाउंट बहुत कम है, और अगर आप इतना भी नहीं कर सकते हैं तो लाइफ के जो आगे चैलेंजेस आएंगे वो कैसे करोगे? वहाँ तो बहुत पैसा लगता है, तो अगर आप इतना नहीं कर पा रहे हैं तो कैसे पॉसिबल है? आपके पास मोबाइल फ़ोन है, आपके पास इंटरनेट के पैसे हैं, लेकिन एजुकेशन के मामले में आप एक्सक्यूज़ देते हैं। या तो देखिए एक्सक्यूज़ दें या एजुकेशन लें, एक काम चुन लें। Excuser don't become winners and winners don't give excuses. Now you choose, you are what, excuser और अ विनर, राइट? तो ऐसे मत सोचा करें, करना है तो करना है। तो आगे देखते हैं, एंड और people who were around me. अब वो Kalpana Chawla बता रही है अपने बारे में, कह रहे हैं और जो लोग थे मेरे आसपास, फॉर्चुनेटली किस्मत से, ऑलवेज हमेशा, एनकरेज्ड मी उन्होंने मुझे प्रोत्साहित किया, मेरा मनोबल बढ़ाया, एंड सेड और कहा, if that's what you want to do carry on, अगर यही है जो तुम करना चाहती हो तो लगी रहो, कैरी ऑन, ठीक है। तो यहाँ पे फॉर्चुनेटली मतलब सौभाग्य से, किस्मत से, एनकरेज मनोबल बढ़ाना। तो आगे पढ़ते हैं, Kalpana's first space mission, Kalpana का पहला अंतरिक्ष का mission in the space shuttle, in the space shuttle Columbia, तो ये पूरा नाम है उस स्पेस शटल का। तो Kalpana Chawla का पहला स्पेस का मिशन जो था स्पेस शटल कोलंबिया में, was 15 days 16 hours and 34 minutes long, तो इतने टाइम का था।
ड्यूरिंग दिस टाइम, इस समय के दौरान, she went around the earth इतने टाइम, तो वो धरती के अराउंड इतनी टाइम गई। तो सोच के देखिए 252 टाइम्स उसने अर्थ का ट्रैवल किया। ट्रैवलिंग 10.45 मिलियन किलोमीटर्स, तो 10 मिलियन किलोमीटर ट्रैवल किया। किलोमीटर्स, एक मिलियन मतलब होता है 10 लाख, 1 मिलियन मतलब 10 लाख और 10 मिलियन मतलब 1 करोड़। तो इतने किलोमीटर उसने ट्रैवल किया। The crew included a Japanese, कह रहे हैं द क्रू, जो क्रू था, क्रू मतलब क्या होता है, जो उसके मेंबर्स होते हैं जो ट्रैवल करते हैं, तो वो जो क्रू था, ग्रुप ऑफ मेंबर्स इंक्लूडेड, उसमें शामिल थे, इंक्लूड मतलब शामिल होना, उस दल में शामिल थे अ जापानीज, एक जापानीज था, एंड अ यूक्रेनियन एस्ट्रोनॉट, और एक यूक्रेन का astronaut. The crew performed experiments, तो उस क्रू ने एक्सपेरिमेंट्स किए, सच एज, जैसे कि पोलिनेटिंग प्लांट्स, पोलिनेटिंग प्लांट्स का एक एक्सपेरिमेंट था वो किया। क्यों किया? To observe food growth in space, ये ऑब्जर्व करने के लिए कि वहाँ पे फूड जो है स्पेस में ग्रोथ होता है कि नहीं। तो पोलिनेटिंग प्लांट्स मतलब वहाँ पे पौधे उगाए और ऑब्जर्व किया, ये ऑब्जर्व करने के लिए कि वो ग्रोथ होता है स्पेस में या नहीं। एंड और tests for making stronger metals, और टेस्ट किए और भी ज़्यादा स्ट्रॉन्गर मेटल बनाने के, एंड फास्टर कंप्यूटर चिप्स, और भी तेज कंप्यूटर चिप्स बनाने की। तो ये एक्सपेरिमेंट्स उन्होंने किए। All for a price tag of about 56 million dollars. 1 million का मतलब दस लाख, दस लाख, 56 मिलियन कितना हो गया, मतलब 5.6 करोड़। और ये करोड़ रुपीज़ नहीं है, दिस इज डॉलर। और यहाँ पे वन डॉलर आज कीमत रखता है 76 रुपीज़। तो आप इमेजिन कर लीजिए कि कितना पैसा लगा होगा इन एक्सपेरिमेंट्स करने में। तो आगे देखते हैं, तो यहाँ पे क्लियर कर देता हूँ आपका। तो पहला उन्होंने एक्सपेरिमेंट किया पॉलिनेटिंग प्लांट्स, ये ऑब्जर्व करने के लिए कि फूड ग्रोथ करते हैं स्पेस में या नहीं। दूसरा टेस्ट किया, और भी ज़्यादा स्ट्रॉन्गर मेटल बनाने का। तीसरा फास्टर कंप्यूटर चिप्स बनाने का। और इनमें कितनी कीमत लगी, 56 मिलियन डॉलर्स। इसके बाद on the Saturday night, Saturday की नाइट को, when the news about the Columbia disaster broke, जब कोलंबिया डिजास्टर की ये न्यूज़ ब्रेक हुई, ब्रेक मतलब होता है अचानक से फूट पड़ना। तो जब ये, अ, कोलंबिया डिजास्टर, डिजास्टर मतलब आपदा, तो वहाँ पे उनका जो स्पेस शटल था वो ब्लास्ट हो गया था, उसमें आग लग गई थी, तो ये डिजास्टर था। तो कोलंबिया उस स्पेस शटल का नाम। कह रहे हैं, अ, सैटरडे की नाइट को जब न्यूज़, कौन सी news, about the Columbia disaster broke, वो आई, there was shock and disbelief, हर जगह शॉक था, सदमा था और डिसबिलीफ था, किसी को यकीन नहीं हुआ।
ये इसको बोलते हैं स्पेस शटल। और ये जो है ये इंजन्स होते हैं जो ये आकाश में ले जाकर पहले ये अलग हो जाता है, फिर ये अलग हो जाता है, फिर ये अलग हो जाता है, फिर ये स्पेस शटल आगे ट्रैवल करती है और इसको बोलते हैं लॉन्च पैड। तो अब क्या बोला कि वहाँ पे शोक था और डिसबिलीव था कि ये स्पेस शटल जल गई। द टाउन ऑफ करनाल, तो करनाल का जो ये टाउन था, स्पेंट, इसने बिताए अ स्लीपलेस नाइट, एक न सोने वाली रात। तो जितना भी करनाल का शहर था, वो कस्बा जितना भी था करनाल का, उसने स्पेंड किया, उसने बिताई स्लीप स्लीपलेस नाइट, मतलब वो रात भर सोए नहीं, इन शॉर्ट ये मतलब है। एज क्योंकि, और थाउजेंड्स ऑफ हाउस होल्ड्स, कह रहे हैं बहुत सारे जो हज़ारों घर थे, स्टेड ग्लूड, वो चिपके रहे, ग्लू मतलब चिपके रहना, वो चिपके रहे टू देयर टेलीविज़न, अपने टेलीविज़न सेट से, इन द होप, आशा में, किस चीज़ की आशा, दैट की, तो इस आशा में वो टीवी से हज़ारों परिवार ग्लूड रहे, मतलब चिपके रहे। कौन सी आशा? कल्पना एंड द क्रू, जो कल्पना और क्रू है, हैड समहाउ सर्वाइव्ड, कि वो किसी तरह से बच जाएंगे। और जर्नलिस्ट रोट, एक जर्नलिस्ट ने लिखा, अब एक जर्नलिस्ट ने लिखा, मतलब जब न्यूज़ अगले दिन वहाँ पे अखबारों में डाली गई, तो एक जर्नलिस्ट यानी कि संपादक, एक संपादक ने लिखा, शी वॉज अ हीरोइन, वो हीरोइन थी।
इट टेक्स एनॉर्मस एबिलिटी, यानी कि इसमें बहुत विशालकाय एबिलिटी लगती है, बहुत ज़्यादा एबिलिटी चाहिए टू बिकम एन एस्ट्रोनॉट, एक एस्ट्रोनॉट बनने के लिए।
यू नीड टू नो, आपको जान जानने की ज़रूरत है अ लॉट अबाउट एवरीथिंग, हर चीज़ के बारे में, फ्रॉम बायोलॉजी टू एस्ट्रोफिजिक्स, कह रहे हैं कि आपको जानने की ज़रूरत होती है सब कुछ, बायोलॉजी से लेके एस्ट्रोफिजिक्स तक, टू एरोनॉटिकल इंजीनियरिंग, एस्ट्रोफिजिक्स से एरोनॉटिकल इंजीनियरिंग तक। तो इससे यहाँ तक और इससे यहाँ तक, तो टू टू हम लगाते हैं। In this age of super specialization, कह रहे हैं इस इन दिस एज, इस एज में, सुपर स्पेशलाइजेशन की एज में, you must have encyclopedic knowledge, आपको विश्वकोश की नॉलेज होनी चाहिए। एनसाइक्लोपीडियक होता है विश्वकोश, मतलब पूरे संसार की एक तरह से नॉलेज। और ये हमारा मस्ट हैव थर्ड फॉर्म का लेसन है, सॉरी मस्ट हैव नहीं, मस्ट हैव चाहिए का लेसन, जरूर चाहिए। तो यू मस्ट हैव, आपको जरूर होनी चाहिए इंसाइक्लोपीडियक नॉलेज, विश्व विश्वकोश की ज्ञान होना चाहिए, विश्वकोश का, to be an astronaut, astronaut होने के लिए। हर अचीवमेंट इज़ ओ इंस्पायरिंग, मतलब उसकी जो अचीवमेंट है ना वो बहुत इंस्पायर करने वाली है। तो ये लिखा था एक जर्नलिस्ट ने।
तो आगे पढ़ते हैं। For millions of young Indians, कह रहे हैं कि लाखों जवान इंडियंस के लिए the story of Kalpana Chawla, Kalpana Chawla की स्टोरी, कौन सी लड़की, कौन, कौन Kalpana Chawla, अ गर्ल जो लड़की है, फ्रॉम अ स्मॉल टाउन, एक छोटे से कस्बे से, हु टच्ड द स्काईज, जिसने आकाश को छुआ, हैड बिकम एन इंस्पिरेशन, वो एक इंस्पिरेशन बन गई। अब आपको मैं तोड़ के दिखाता हूँ ये है क्या। कह रहे हैं for millions of young Indians के लिए, अब यहाँ से इसको ब्रेक करें, the story of Kalpana Chawla, this is subject, had become, ये बन चुकी थी, एन इंस्पिरेशन, इंस्पिरेशन, तो ये हमारा है पास्ट परफेक्ट। और ये जो है अ गर्ल, ये Kalpana Chawla के बारे में एडिशनल इन्फॉर्मेशन डाल रहे हैं, इसलिए कोमा लगा के उसके बारे में लिखा। तो ये एक तरह से रिलेटिव प्रोनाउन का काम कर रहा है। अब ये जो हुआ है अगेन इसके बारे में, Kalpana Chawla के बारे में, ये भी रिलेटिव प्रोनाउन है, तो इस तरह से इसको ब्रेक कर रखा है। आगे लिखा है in a message that she sent, कह रहे हैं एक मैसेज में, इन अ मैसेज, एक मैसेज में, दैट जो सी शी सेंट, जो उसने भेजा, फ्रॉम अबोर्ड, उस अबोर्ड से, अबोर्ड द स्पेस शटल, मतलब स्पेस शटल में जब वो थी वहाँ से जो भेजा, तो कोलंबिया उसका नाम, स्पेस शटल कोलंबिया से भेजा टू स्टूडेंट्स को of her college in Chandigarh. तो स्टूडेंट्स जो थे उसके कॉलेज के चंडीगढ़ में, उनको एक मैसेज भेजा। कल्पना सेड, कल्पना ने कहा। अब ये जो चंडीगढ़ की बात हो रही है, मैं भी चंडीगढ़ से ही हूँ, और जो Kalpana Chawla जहाँ पे पढ़ी थी वो है पंजाब इंजीनियरिंग कॉलेज पैक से। तो पैक मेरे घर से यहाँ से सिर्फ दो किलोमीटर की दूरी पे है जस्ट, और वहाँ पर एरोनॉटिकल डिपार्टमेंट है, तो अक्सर मैं वहाँ पे जाता हूँ, बहुत बार गया भी हूँ। तो वहाँ पे एक हेलीकॉप्टर भी रखा है, वहाँ पे सारी जगह देखा मैंने। तो मेरा एक दोस्त भी वहाँ पे रहता है और वहाँ से उसने स्टडी करी है अपनी एरोनॉटिकल। तो उसका होटल, हॉस्टल भी है Kalpana Chawla हॉस्टल के नाम से, पंजाब इंजीनियरिंग कॉलेज सेक्टर ट्वेल्व चंडीगढ़ के अंदर, तो जस्ट यहीं पर है पास में। तो कह रहे हैं कि आ, एक मैसेज में जो उसने भेजा स्पेस शटल कोलंबिया से स्टूडेंट्स को आ, अपने कॉलेज के चंडीगढ़ में, तो कल्पना ने उसमें कहा, अब ये डबल इन्वर्टेड कॉमा में है उसका एग्जैक्ट मैसेज, अब इसको आप अच्छे से अपने दिमाग में बिठा लीजिएगा। द पाथ, कह रहे हैं जो रास्ता है, फ्रॉम ड्रीम्स टू सक्सेस, सपनों से सफलता का रास्ता, डज एग्जिस्ट, वो एग्जिस्ट करता है, वो अस्तित्व में है, राइट। एग्जिस्ट मतलब अस्तित्व में होना, जिसका कोई वजूद होना। तो कह रहे हैं जो पाथ है, रास्ता है सपनों से सफलता का, वो एग्जिस्ट करता है। May you have the vision, तुम्हारे पास एक विजन हो टू फाइंड इट, इसको फाइंड करने का, द करेज और साहस हो to get on to it, इसको हासिल करने का। तो यहाँ पे विजन क्या होता है? विजन मतलब एक व्यक्ति जो चीज़ देख पा रहा है और दूसरा नहीं देख पा रहा, उसको बोलते हैं विजन। जैसे मैं जो आपको आ, वीडियो दे रहा हूँ तो इससे क्या बेनिफिट होगा वो मैं जानता हूँ, मैं देख पा रहा हूँ कि कैसे ये आपकी हेल्प करेगा इंग्लिश को फ्लोरिश करने में। तो जिस नज़रिए से मैं देख पा रहा हूँ वो आप नहीं देख सकते हैं, तो इसको विजन बोलते हैं। तो मैं क्यों बोलता हूँ आपको कि आप मेरा वन ईयर कोर्स ज्वाइन करें, क्योंकि मुझे पता है कि उससे क्या बेनिफिट होगा। तो वो विजन मेरे पास है, आपके पास नहीं है। आप अपनी धारणाओं के हिसाब से इमेजिन करेंगे, जज करेंगे, बट I know कि क्या हो सकता है। तो Kalpana Chawla ने यही कहा उसको कि विजन होना चाहिए, उसको अपने विजन को फाइंड करो, अपने आपके पास करेज होना चाहिए उसको पूरा करने का। Wishing you a great journey और शुभ जर्नी हो आपकी। तो ये मैसेज था उसका Kalpana Chawla का। There will surely be many, कह रहे हैं कि पक्का बहुत सारे होंगे। देयर विल बी मैनी मतलब बहुत सारे होंगे, श्योरली पक्का। कौन होंगे? हु स्टार्ट ऑफ, जो स्टार्ट करेंगे on this journey to fulfil their dreams, इस जर्नी को अपने सपनों को पूरा करने के लिए। फुलफिल मतलब पूरा करना, फुलफिल देयर ड्रीम्स अपने सपनों को, और स्टार्ट ऑफ मतलब शुरू करना। तो कह रहे हैं श्योरली बहुत सारे लोग होंगे जो स्टार्ट करेंगे अपनी इस यात्रा को अपने सपनों को पूरा करने के लिए। तो ये थी आज का हमारा lesson number 4 from class 6, adapted from Span January February 1998। तो इससे ये लिया गया है। तो ये था हमारा लेसन। तो बाकी क्वेश्चन आंसर दे रखे हैं तो आप पढ़ लीजिएगा, बिकॉज मैं यहाँ क्वेश्चन आंसर नहीं करा रहा हूँ, मैं तो आपको इंग्लिश पढ़ना सिखा रहा हूँ। तो आप में से कोई भी इंग्लिश सीखना चाहता है तो बिकम English Champion ऐप को अब भी डाउनलोड करें और उसमें 1 ईयर कोर्स को ज्वाइन ज़रूर कर लें, डेफिनेटली करें। So thank you for watching this video. और वीडियो कैसी लगी ज़रूर बताइएगा। और Kalpana Chawla के बारे में आप कुछ लिखना चाहते हैं तो आप एक लाइन दो लाइन ज़रूर लिखें कमेंट सेक्शन में, तो एक ट्रिब्यूट होगा Kalpana Chawla को। सो थैंक यू, मिलते हैं अगली वीडियो में।